हेलो फ्रेंड्स, Madhu's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ पालक की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैं पालक से जो ग्रेवी तैयार करूँगी, आप इससे कई तरह की स्वादिष्ट सब्जियाँ तैयार कर सकते हैं। तो ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगी कि इससे क्या-क्या बना सकते हैं। बनाना बहुत आसान है। इसे बनाने के लिए मैंने छः सात सौ ग्राम के लगभग पालक के पत्ते लिए हैं। इसे मैंने गर्म पानी में डाला है। इसे बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, दो से तीन मिनट तक बॉयल करेंगे। सिर्फ उतना ही बॉयल करना है कि ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। तीन मिनट बाद इसे इसमें से निकाल लेंगे। जब ये पालक ठंडे हो जाएं, इसके बाद इसे मिक्सी में पीस लेंगे। मैंने एक कप स्वीट कॉर्न लिया है, इसे पानी में डालेंगे और इसे बॉयल करेंगे। इसे आप कम से कम दस मिनट तक बॉयल करें। जब इसके दाने अच्छी तरह से फूल जाएं, इसके बाद इसे पानी से निकाल लेंगे। पैन में मैं तीन चार चम्मच तेल डाल रही हूँ। तेल के गर्म होते ही इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा के चटकते ही इसमें मैं दो मीडियम साइज का पिसा हुआ प्याज डाल रही हूँ। प्याज को अच्छी तरह से भूनना है। जितना अच्छा भुनेंगे सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। कोई भी ग्रेवी तैयार करें तो आप प्याज मसाले को अच्छी तरह से भुनें। प्याज भूनते समय ही इसमें मैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ कि ये भी प्याज के साथ भुन जाए। प्याज को भूनने में तीन चार मिनट लगा है। आप देख सकते हैं तेल इसमें से अलग होने लगा है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच मिर्च। आपको जितना तीखा पसंद हो आप उसी हिसाब से डालें। स्वाद के अनुसार मैंने नमक डाल दिया है। एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। इसी समय इसमें मैं आधा चम्मच गरम मसाला डाल रही हूँ। मसाला डालने के बाद तीन चार मिनट इसे भून लेंगे। मसाला भूनने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज का पिसा हुआ टमाटर। टमाटर को दो तीन मिनट पका लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे पिसा हुआ पालक। इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, आधा कप के लगभग इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा पतला ग्रेवी अच्छा नहीं लगता है, इसे गाढ़ा ही रखना है। इसमें उबला हुआ स्वीट कॉर्न डालेंगे।
इससे पहले मैंने आपके साथ पालक पनीर, पालक गोभी, पालक के पराठे, पालक और चने की दाल, कई सारी रेसिपी मैंने पालक की शेयर की है। इसका वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। इसमें मैं तीन चार चम्मच फेंटा हुआ दही डाल रही हूँ। दही से इस ग्रेवी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। स्वीट कॉर्न डालने के बाद इसे मैंने दो तीन मिनट पकाया है। हमारी ये बहुत ही स्वादिष्ट कॉर्न पालक की सब्ज़ी तैयार है। आप इसी तरह से कॉर्न की जगह पर इसमें आप पनीर डाल सकते हैं। पालक पनीर की सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। आप इसमें आलू को फ्राई करके डालिए, आलू पालक की सब्ज़ी हो जाएगी, गोभी को फ्राई करके आप डाल सकते हैं। तो आप कई तरह की सब्ज़ियाँ इस ग्रेवी से बना सकते हैं। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है और हेल्दी भी है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा आप इसमें और क्या डाल के बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है आप सबको हमारी ये पालक कार्न की सब्ज़ी ज़रूर अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।